हेलो दोस्तों, welcome all. हाँ दोस्तों, M P N H M staff nurse and A N M का आपके पास पंद्रह दिन का समय बस और बचा है। फाइनली दोस्तों, यदि जॉब चाहिए तो अपना पूरा डेडिकेशन, पूरा समय लगा दें अपनी पढ़ाई में। तो इस वीडियो में हम देख लेते हैं फर्स्ट एड से रिलेटेड कैसे क्वेश्चंस आएंगे और फर्स्ट एड से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देख लेते हैं जो कि आपको मदद कर सकते हैं, आपको कॉन्फिडेंस दिला सकते हैं कि कितना क्वेश्चंस आएंगे, कैसे आएंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि एक बार आप यदि रिवीजन मार लेते हैं इनका और यदि कोई क्वेश्चन आता है तो आप तुरंत आंसर दे पाएंगे एंड आप सेलेक्ट हो पाएंगे। दोस्तों हर एक नंबर पे आपका रैंक नीचे चले जाएगा, हर एक नंबर इंपॉर्टेंट है, इसलिए बहुत ध्यान से पढ़ें, बहुत कंसंट्रेशन से पढ़ें। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक कर दें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आगे की जितना भी रिविजन्स के मैं वीडियोस अपलोड कर रहा हूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, आप अपना प्रिपरेशन कंप्लीट करें। तो देख लेते हैं फर्स्ट एड रिलेटेड क्वेश्चंस, जो हमारा प्राथमिक चिकित्सा आ, है उससे रिलेटेड आपके क्वेश्चंस आएंगे। तो दोस्तों फर्स्ट एड जो है बहुत इंपॉर्टेंट है नर्सिंग स्टाफ के लिए, क्योंकि जब भी कोई पेशेंट आता है फर्स्ट एड उनको नॉलेज होगा तो ही आपको जॉब देने के लिए वो एलिजिबल करेंगे, इसलिए फर्स्ट एड के क्वेश्चंस आएंगे। तो दोस्तों जैसे कि मैंने बताया कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, आप सारा कुछ प्रिपरेशन बहुत कंसंट्रेशन से करें, एक एक नंबर से आपका सिलेक्शन रुक सकता है, इसलिए बहुत कंसंट्रेशन से सारी चीज़ों को पढ़ें एंड याद रखें ताकि आपका सिलेक्शन हो जाए। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारे पास, सीपीआर के प्रत्येक चक्र के लिए आपको कितना कंप्रेशन और सांस लेना चाहिए? सीपीआर के प्रत्येक चक्र के लिए आपको कितना कंप्रेशन और सांस लेना चाहिए? तो इसका आंसर होगा थर्टी, थर्टी संपीड़न और दो श्वास, थर्टी संपीड़न और दो श्वास। दूसरा है हमारे पास दोस्तों, एनाफिलेक्टिक शॉक का क्या कारण है? एनाफिलेक्टिक शॉक का क्या कारण है? तो एनाफिलेक्टिक का शॉक का कारण है कीट का डंक या मकड़ी का डंक। मकड़ी के डंक या कीट के डंक से एनाफिलेक्टिक शॉक हो के कारण हो सकता है। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं थर्ड, थर्ड डिग्री बर्न के लक्षण क्या है। थर्ड डिग्री बर्न आप किसे कहते हैं? तो थर्ड डिग्री बर्न कहते हैं जली हुई त्वचा पर कोई दर्द नहीं हो। जिस पेशेंट को कि जली हुई त्वचा है और उसको पर उसको कोई दर्द नहीं हो रहा है, उसे हम देंगे, क्या बोलेंगे, थर्ड डिग्री बर्न। नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों, गंभीर रक्तस्राव के लिए आपको सबसे पहले क्या करना चाहिए? यदि बहुत ज़्यादा खून बह रहा है, बहुत ज़्यादा रक्तस्राव हो रहा है किसी पेशेंट को, तो आपको क्या करना चाहिए? तो आपको साफ कपड़े या हाथ से सीधा दबाव डालना चाहिए। जिस, जिस भी उसके पार्ट से यदि खून बहुत ज़्यादा बह रहा है तो साफ कपड़े या अपने हाथ से उस पार्ट को दबा दो ताकि उस, उसके पेशेंट के बॉडी में खून की कमी ना हो, पेशेंट की बॉडी में खून की कमी ना हो। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं एक एक केबिन अटेंडेंट के रूप में dian of first aid duty आपके लिए सर्वोच्च प्राथमिकता है। एक केबिन अटेंडेंट के लिए dian of first aid duty आपके लिए सर्वोच्च प्राथमिकता है। तो इसका जो आंसर होता है, खतरे से अवगत रहना, खतरे से अवगत रहना। तो आपको पता होना चाहिए कि क्या खतरा हो सकता है, क्या उसके, क्या पेशेंट के लिए खतरनाक हो सकता है, उससे अवगत रहना सबसे इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों, किसी यात्री को उपचार प्रदान करते समय रूट आपातकालीन परिवहन तकनीक का मुख्य उद्देश्य क्या है? किसी यात्री को उपचार प्रदान करते समय रूट आपातकालीन परिवहन तकनीक का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो आपातकालीन परिवहन तकनीक का मुख्य उद्देश्य है दोस्तों यात्री को स्थानांतरित करने के लिए। तो आप जहाँ भी जैसे किसी इन रूट में एक्सीडेंट हो जाता है वहाँ पे प्राथमिक उपचार देना है, तो सबसे पर की पास के हॉस्पिटल में उनको पहुँचाया जाए यात्री को स्थानांतरित करने के लिए। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं, रोगी की स्थिति की जांच करते समय आपकी पहली कार्रवाई क्या होती है? यदि किसी रोगी को आप की स्थिति जांच कर रहे हैं कि क्या किस सिचुएशन में है पेशेंट, तो आपकी पहली कार्रवाई क्या होती है? तो आपकी जो पहली कार्रवाई होती है, पीड़ित से बात करें और उसके कंधे हिलाए। पीड़ित से बात करें, उसको क्या तकलीफ़ है, उससे कंधे हिलाए, उसकी स्थिति जांचने के लिए सबसे प्राथमिक तरीका यही है। नेक्स्ट दो, दो, दोस्तों देख लेते हैं, हैमलिच। हैमलिच प्रक्रिया का मुख्य उद्देश्य क्या है? हैमलिच प्रक्रिया का मुख्य उद्देश्य क्या है? हैमलिच प्रक्रिया का मुख्य उद्देश्य है पीड़ितों के वायु मार्ग के रुकावटों को दूर करना। पीड़ितों के वायु मार्ग के रुकावट को तो दूर करना हैमलिच प्रक्रिया का मुख्य उद्देश्य है। हैमलिच प्रक्रिया का मुख्य उद्देश्य है दोस्तों पीड़ितों के वायु मार्ग में रुकावट को दूर करना। नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों, मानव शरीर द्वारा उत्पादित मानव शरीर द्वारा उत्पादित कार्बनिक एसिड डाइऑक्साइड के साथ क्या होता है? जो हमारी बॉडी में कार्बनिक एसिड डाइऑक्साइड जो रिलीज़ होता है उससे उसका क्या होता है, कहाँ जाता है? तो यह रक्त और श्वास प्रणाली के माध्यम से समाप्त हो जाता है। जो कार्बनिक एसिड डाइऑक्साइड हमारे हमारे शरीर में बनता है वो रक्त और श्वास प्रणाली के माध्यम से समाप्त हो जाता है। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं, एक व्यक्ति को बेहोशी की एक छोटी अवधि बेहोशी से बचाने के लिए आप क्या कर सकते हैं? यदि कोई व्यक्ति बेहोश होने वाला है, वो बेहोशी की अवधि में जाने वाला है, तो उसको बचाने के लिए आप क्या कर सकते हैं? तो उसे ताज़ी हवा दें, पीड़ित को लेटने दें और पीड़ित को आश्वस्त करें, मतलब उसको शांत करें। बेहोशी जो होती है दोस्तों, ये कभी-कभार स्ट्रेस में आ जाने से, बहुत डर जाने के कारण कुछ एक्सीडेंट हो गया, उसको कुछ लग गया, तो वो बेहोश ना हो तो उसको लेटा दें और उसको आश्वस्त करें कि आपको कुछ नहीं होगा, आपका उपचार किया जा रहा है। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं हम, कम चेतना वाले पीड़ित पर क्या लागू होता है? कम चेतना वाले पीड़ित पर क्या लागू होता है? पीड़ित अभी भी बोलने में सक्षम है। पीड़ित अभी भी बोलने में, उसको चेतना कम है पर वो बोल पा रहा है, तो कम चेतना वाले पीड़ित पर क्या लागू होता है? पीड़ित अभी भी बोलने में सक्षम है। नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों, आप नस से खून बहने की पहचान कैसे करते हैं? आप नस से खून बहने की पहचान कैसे कर सकते हैं? तो आप घाव से रक्त समान रूप से बहता है। यदि नस से खून बह रहा है तो जो रक्त का आ, आ, फ्लो है, रक्त का बहाव है, वो समान रूप से होगा, तो उसे हम बोल सकते हैं कि नस नस से खून बह रहा है। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं, आप आपातकालीन पट्टी आप आपातकालीन पट्टी की पट्टियों के अंत में गांठ कहाँ लगाते हैं? आपातकालीन स्थितियों में पट्टी की पट्टियों में के अंत में गांठ कहाँ लगाते हैं? स्पष्ट रूप से घाव से दूर। आपकी गांठ जो होगी वो घाव से दूर होना चाहिए। उसका मेन कारण ये है कि यदि घाव के पास गांठ लग गई और यदि उसका जहाँ जिस भी पार्ट में, हाथ में उसका घाव लगा है और वो यदि दीवार से टकरा गया तो वो घाव को और ज़्यादा खतरनाक बना देगा और ज़्यादा दर्द होगा उसको, क्योंकि वो गठान उसको चुभेगी। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं, नीचे बताई गई चीज़ों की डायन से झटका लग सकता है। नीचे बताई गई चीज़ों की डायन से झटका लग सकता है, तो दिल का दौरा, दिल के दौरे के दौरा होगा इसका आंसर। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं, शॉक के लिए आपको क्या कर, करना चाहिए? शॉक के लिए आपको क्या करना चाहिए? तो पीने के लिए कुछ ना दें, यात्री को फिर से आश्वस्त करें और चिकित्सा सहायता के लिए के लिए ले जाए। तो शॉक के लिए क्या करना चाहिए? शॉक के लिए पीने के लिए कुछ नहीं दे, देखो शॉक लगा है तो पीने के लिए पानी नहीं देना, पीने के लिए कुछ ना दें, यात्री को फिर से आश्वस्त करें और उसे चिकित्सा सहायता के लिए लेके जाए। नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों, छोटे कट के लिए आप क्या करते हैं? छोटा कट लगा है तो उसके लिए क्या करना है आपको? साबुन और पानी से धोएं, एक एक बांझ पट्टी के साथ कवर करें। क्या करना है? पानी से धोना है और एक पट्टी के साथ आपको उसको कवर करना है। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं, रक्त परिसंचरण किसके कारण रुक सकता है? रक्त परिसंचरण किसके कारण रुक सकता है? तो ये रुक सकता है दोस्तों दिल का दौरे के कारण। दिल का दौरा पड़ता है तो रक्त परिसंचरण रुक जाता है। दिल का दौरा पड़ता है तो रक्त परिसंचरण रुक जाता है। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं, अगर किसी को अचानक गंभीर रूप से खून बहने लगे तो आप क्या करते हैं? यदि किसी को अचानक गंभीर रूप से खून बहने लगे तो आप क्या करते हैं? घाव पर दबाव डालें। अभी इसके पहले भी एक क्वेश्चन आया था, तो ये क्वेश्चन बहुत कॉमन है आपके फर्स्ट एड से रिलेटेड कि किसी को अचानक से गंभीर रूप से खून बह रहा है तो क्या करें? घाव पर दबाव दबाव डालें। नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों, हाइपोथर्मिया के लक्षण क्या है? हाइपोथर्मिया के लक्षण क्या है? तो हाइपोथर्मिया के क्या लक्षण है दोस्तों? ठंडा, थका हुआ, कांपना और असामान्य रूप से अभिनय करना। ठीक है, हाइपोथर्मिया के ये लक्षण में ठंडा, थका हुआ, कांपना और असामान्य रूप से अभिनय करना। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं, सेकेंड डिग्री बर्न का सबसे अच्छा इलाज क्या है? सेकेंड डिग्री बर्न का सबसे अच्छा इलाज क्या है? तो सेकेंड डिग्री यदि बर्न होता है तो उसका सबसे अच्छा इलाज पानी, उसको पानी से ट्रीट किया जाता है, पानी से उसको बचाया जा सकता है। नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों, आप सांस लेने की जांच कैसे करते हैं? आप सांस लेने की जांच कैसे करते हैं? तो दोस्तों देखें, सुने या महसूस करें, उसकी सांस आ रही है कि नहीं, देखें, सुने उसको और महसूस करके हम उसे जांच कर सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं, नक्सीर को रोका जा सकता है। नक्सीर को रोका जा सकता है कैसे? नथुने को कुछ देर के लिए थपथपाना, नथुने को कुछ देर के लिए थपथपा के नक्सीर को रोका जा सकता है। नथुने को कुछ देर के लिए थपथपा के नक्सीर को रोका जा सकता है। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं, कैबिनेट अटेंडेंट के रूप में आपके लिए नीचे दिए गए प्राथमिक चिकित्सा कर्तव्यों में से कौन सा सर्वोच्च प्राथमिकता है? तो कैबिनेट अटेंडेंट के रूप में नीचे दिए, नीचे जो प्राथमिक चिकित्सा कर्तव्य दिए हैं इसमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट कौन सा है? तो इससे खतरे से अवगत रहना, क्या खतरा है पेशेंट के लिए उससे अवगत रहना आपके लिए सबसे ज़्यादा प्राथमिक या सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं, किसी मरीज की स्थिति की जांच करते समय आपकी पहली कार्रवाई क्या होती है? किसी मरीज की स्थिति की जांच करते हैं तो आपकी पहली कार्रवाई क्या होती है? तो पीड़ित से बात करें और उसे कंधे को हिलाएं। ये क्वेश्चन अभी फिर से आया है, किसी मरीज की जांच करते समय आपकी प्राथमिक, सबसे प्राथमिक उपचार क्या होगा? पीड़ित से बात करें, उसके कंधे हिलाएं। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं, एईडी के साथ इलाज करते समय सही प्रक्रिया क्या है? एईडी के साथ इलाज करते समय सही प्रक्रिया क्या है? तो इसका जो आंसर होगा दोस्तों ये होगा, सहायता के लिए कॉल करें, एईडी चालू करें और एईडी द्वारा प्रदान किए निर्देशन का पालन करें। सहायता के लिए कॉल करें, एईडी चालू करें और एईडी द्वारा जो निर्देश दिए हैं उसका पालन करें ताकि आपके जो पेशेंट है उसको आप बचा पाएँ और उसकी मदद कर पाएँ। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं, कवर बैंडेज के लिए क्या आवश्यक है? कवर बैंडेज के लिए क्या आवश्यक है? कवर बैंडेज के लिए यह बाज होना चाहिए। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं, जब किसी यात्री की सांस नहीं चल रही तो आपको क्या करना चाहिए? यदि किसी यात्री की सांस नहीं चल रही तो आपको क्या, तुरंत सीपीआर शुरू कर दे। तुरंत क्या करें, यदि उसकी सांस नहीं आ रही तो उसको सीपीआर देना शुरू कर दें। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं, हेमलिच प्रक्रिया का उद्देश्य क्या है? हेमलिच प्रक्रिया का क्या उद्देश्य है दोस्तों? हेमलिच प्रक्रिया का उद्देश्य है कि पीड़ित के वायु मार्ग में रुकावट को दूर कर, करें। हेमलिच प्रक्रिया का मेन उद्देश्य है कि पीड़ित की वायु मार्ग में रुकावट को दूर करने के लिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आप धमनी रक्तस्राव को कैसे पहचान सकते हैं? तो घाव घाव से दालों के साथ रक्त का प्रवाह, यदि घाव के साथ, घाव से दालों के साथ रक्त का प्रवाह हो रहा है तो वो धमनी रक्तस्राव है। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं, सूचीबद्ध करें कि फास्ट क्या है। F A S T, F A S T का क्या अर्थ है? तो एफ ए एस टी का दो, दोस्तों जो अर्थ है वो है चेहरा, हाथ, भाषण और समय। चेहरा फेस, चेहरा, हाथ, भाषण और समय। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं, सीपीआर के प्रत्येक चक्र के लिए आपको कितनी संपीड़न और श्वास लेनी चाहिए। सीपीआर के प्रत्येक चक्र में आपको कितनी संपीड़न और श्वास लेनी चाहिए? तो ये है दोस्तों थर्टी संपीड़न और दो श्वास। देख लेते हैं दोस्तों, यदि एक पेशेंट को मधुमक्खी ने काट लिया और डंक अभी भी त्वचा के अंदर है, डंक अभी भी त्वचा के अंदर है, तो एस एनाफिलेक्टिक सदमे से बचाने के लिए आप उसे क्या करेंगे? तो उसको क्या करेंगे, स्टेराइल चिमटे की एक जोड़ को उपयोग करके स्टीयरिंग को हटा देंगे। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों, एक व्यक्ति को पीनट बटर से एलर्जी है और वह एनाफिलेक्टिक सदमे में जा रहा है। इसके बाद आप क्या करेंगे? पीनट बटर से उसको एलर्जी है, वो एनाफिलेक्टिक सदमे में जा रहा है, तो उसके लिए आप क्या करेंगे? उसके लिए आप दोस्तों, उसके लिए आप चिकित्स चिकित्सकीय ध्यान की व्यवस्था करें, चिकित्सीय ध्यान की व्यवस्था करें। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं, ए बी सी का क्या अर्थ है। ए बी सी का क्या अर्थ है? ए बी सी का जो अर्थ है दोस्तों, airway, airway breathing, airway breathing circulation. A B C, airway breathing circulation. Next दोस्तों देख लेते हैं, एक वयस्क वयस्क पर छाती को संकुचित करते समय हम छाती को दबाते हैं। एक वयस्क पर छाती को संकुचित करते समय हम छाती को दबाते हैं, तो कितना दबाते हैं दोस्तों? चार से पाँच सेंटीमीटर। कितना दबाते हैं? चार से पाँच सेंटीमीटर। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं, बेहोश हताहत से निपटने के दौरान आपको जांच करनी चाहिए सामान्य श्वास के लिए सेकंड। तो क्या करना चाहिए दोस्तों? सामान्य श्वास के लिए अधिकतम दस सेकंड। कितने सेकंड जांच करनी चाहिए? बेहोश हताहत हताहत से निपटने के दौरान आपको जांच करनी चाहिए सामान्य श्वास के लिए दस सेकंड तक आपको जांच करनी चाहिए।
नाड़ी का होना मेडिकल शॉक का संकेत है। कौन सी नाड़ी का होना मेडिकल शॉक का? तेजी से, तेजी से नाड़ी का होना मेडिकल शॉक का संकेत है। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं डाट क्या है। नेक्स्ट क्या है क्वेश्चन, डाट क्या है। डाट क्या होता है दोस्तों? तरल या गैस से जलना। डाट का मतलब होता है तरल या गैस से जलना है। नेक्स्ट दोस्तों देख लेते हैं, जब कोई हाथ तोड़ता है तो आप क्या करते हैं? जब कोई हाथ तोड़ता है तो आप क्या कहते हैं? हाथ को गोफन में रखें, हाथ को गोफन में रखें। नेक्स्ट तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फर्स्ट एड से रिलेटेड। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आगे की अपडेट आप।